नमस्कार दोस्तों, पॉलिटिकल साइंस 100% चैनल में मैं आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हम ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी की जो दूसरी बुक है स्वतंत्र भारत में राजनीति, उस पर चर्चा कर रहे थे और आज हम उसके अध्याय तीन नियोजित विकास की राजनीति उस पर चर्चा करेंगे। ये इस अध्याय से संबंधित इंट्रोडक्टरी वीडियो है, इंट्रोडक्शन है, यानी कि यानी कि इस अध्याय में मैं आपको समझाऊँगी कि इस अध्याय में हम किन किन टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे और किन किन बिंदुओं को हमने इस अध्याय में शामिल किया है। तो दोस्तों, पिछले दो अध्याय जो थे उसमें हमने पढ़ा कि स्वतंत्र भारत के नेताओं ने कैसे राष्ट्र निर्माण और लोकतंत्र कायम करने की चुनौतियों का सामना किया था। जो पहला अध्याय था इस बुक का वो था राष्ट्र निर्माण की चुनौती तथा दूसरा अध्याय था एक दल के प्रभुत्व का दौर। तो इन दोनों ही अध्यायों में हमने ये देखा था कि किस तरह से जो हमारे देश के राष्ट्र निर्माता हैं उन्होंने दो चुनौतियों का सामना किया था। अब तीसरी चुनौती जो थी हम उसकी ओर रुख करेंगे इस अध्याय में, और ये जो तीसरी चुनौती थी वो थी आर्थिक विकास की चुनौती। आर्थिक विकास ताकि सभी की भलाई को सुनिश्चित किया जा सके। तो दोस्तों, इस अध्याय में हम पढ़ेंगे कि जो आर्थिक विकास था उसको लेकर प्रमुख बहस क्या थी और हमारे देश के नेताओं ने आर्थिक विकास के लिए कौन सी रणनीति अपनाई और इस रणनीति को अपनाने का उन्होंने निर्णय क्यों लिया। हमारी रणनीति, आर्थिक विकास की रणनीति जो थी उसकी मुख्य उपलब्धि क्या रही, इसकी क्या सीमाएँ रहीं, ये सब जो है वो हम इस अध्याय में चर्चा करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम ब्रीफ में एक तरह से ये देख लेते हैं कि किन किन टॉपिक्स के अंदर हम इस चैप्टर को पूरा करेंगे। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि नियोजित विकास क्या होता है, नियोजित विकास क्या है और क्यों लागू किया गया। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि विकास की जो धारणाएँ क्या थी। अब विकास के जो है वो दुनिया में उस समय दो मॉडल प्रचलित थे, पूंजीवाद और समाजवाद। तो इन दोनों ही मॉडल्स पर चर्चा करेंगे। इसके बाद भारत ने विकास का कौन सा मॉडल अपनाया तथा भारत में नियोजन का विकास जो है वो उसके बारे में हम पढ़ेंगे। भारत में योजना आयोग, योजना आयोग की स्थापना, योजना आयोग के कार्यों के बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद योजना आयोग के तहत जो प्रमुख पंचवर्षीय योजनाएँ जो है वो लाई गई थी देश में, तो उन सभी पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में पढ़ेंगे। और पंचवर्षीय योजनाओं के बाद जो है वो नीति आयोग की स्थापना हुई थी, उस नीति आयोग पर भी चर्चा करेंगे। इसके बाद हम विकेंद्रीकृत नियोजन के बारे में पढ़ेंगे। विकेंद्रीकृत नियोजन यानी कि डीसेंट्रलाइजेशन जिसको कहा जाता है। इसके बाद हम विकास के प्रमुख मुद्दों पर बहस पढ़ेंगे, जैसे कृषि बनाम उद्योग, यानी कि कृषि पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए या उद्योग पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। निजी क्षेत्र बनाम सार्वजनिक क्षेत्र, यानी कि निजी क्षेत्र पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए या फिर सार्वजनिक क्षेत्र प्राइवेट कर देना चाहिए या सरकारी क्षेत्र को ज़्यादा बढ़ावा देना चाहिए। वामपंथी बनाम दक्षिणपंथी, इन सभी विकास के मुद्दों पर हम बहस करेंगे, मतलब बहस पर चर्चा करेंगे। इसके बाद हम नियोजित विकास के जो प्रमुख परिणाम हुए उन परिणामों पर भी चर्चा करेंगे। साथ में भूमि सुधार पढ़ेंगे, खाद्य संकट हुआ था देश में, उस खाद्य संकट के बारे में पढ़ेंगे।
और इसके बाद हरित क्रांति तथा उसके परिणामों पर चर्चा करेंगे। हरित क्रांति के क्या सकारात्मक परिणाम रहे और क्या नकारात्मक परिणाम रहे। इसके बाद हम श्वेत क्रांति के बारे में भी पढ़ेंगे। तो दोस्तों ओवरऑल देखा जाए तो ये अध्याय जो है वो बहुत ही अच्छा है, इंटरेस्टिंग है। अगर आप ध्यान से समझने का प्रयास करेंगे तो आपको इस अध्याय को समझने में बहुत ही मजा आएगा। तो चलते हैं हम। आपका ये जो अध्याय है, इस अध्याय की शुरुआत जो हुई है वो ये है भारत के एक प्रमुख राज्य उड़ीसा, उड़ीसा के उदाहरण से, उड़ीसा का उदाहरण लिया गया है और उस उदाहरण से यह अध्याय शुरू होता है कि उड़ीसा में लौह अयस्क का विशाल भंडार था और इसका दोहन भाग जा रही है कि उड़ीसा की राज्य सरकार ने लौह अयस्क की इस अप्रत्याशित मांग को भुनाना चाहा। उसने अंतर्राष्ट्रीय इस्पात निर्माताओं और राष्ट्रीय स्तर के इस्पात निर्माताओं के साथ सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए। सरकार ये सोच रही थी कि इससे राज्य में जरूरी पूंजी निवेश हो जाएगा और रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। लौह अयस्क के ज़्यादातर भंडार जो है वो उड़ीसा के सर्वाधिक अविकसित इलाके, खास तौर पर इस राज्य के आदिवासी बहुल इलाकों में है। अब इसे क्या हुआ कि आदिवासियों को ये डर है कि अगर यहाँ उद्योग लग गए तो उन्हें अपने घर बार से विस्थापित होना पड़ेगा और उनकी आजीविका छिन जाएगी। पर्यावरणविदों को इस बात का भय है कि खनन होगा यहाँ पे और उद्योग लगेंगे तो इससे पर्यावरण प्रदूषित होगा। जबकि केंद्र सरकार को ये लगता है कि अगर उद्योग यहाँ पर लगाने की अनुमति नहीं दी गई तो इससे एक बुरी मिसाल कायम होगी, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी में इसका एक बुरा असर पड़ेगा कि भारत जो है वो किसी भी तरह का, का अपने देश में निवेश या उद्योग लगाने की अनुमति नहीं देता, तो इससे बैड इफेक्ट पड़ेगा और देश में पूंजी निवेश को भी बाधा पड़ेगी। तो अब दोस्तों की इस जो उदाहरण दिया है उड़ीसा का, इसमें कई तरह के हित सक्रिय हैं। अब देखा जाए तो किस किन किन तरह के हित सक्रिय हैं, यहाँ पे जो है वो इस्पात निर्माता, राष्ट्रीय स्तर के इस्पात निर्माता, साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय इस्पात निर्माता जो है उनके हित सक्रिय हैं, साथ साथ जो आदिवासी लोग हैं उनके हित, दूसरा पर्यावरणवादी, तो सभी के हित इसमें सक्रिय हैं। तो इस तरह के फैसलों में एक सामाजिक समूह के हितों को दूसरे सामाजिक समूह के हितों की तुलना में तोला जा जाता है। साथ ही मौजूदा पीढ़ी के हितों और आने वाली पीढ़ी के हितों को भी, यानी कि उनके लाभ और हानि की तुलना पर भी इसको मापना पड़ता है। अब दोस्तों किसी भी देश, किसी भी लोकतंत्र में ऐसे फैसले जनता द्वारा लेने चाहिए या कम से कम ये फैसले जो हैं वो विशेषज्ञों की स्वीकृति की मोहर इन पर जरूर होनी चाहिए। खनन, पर्यावरण, अर्थशास्त्र के विशेषज्ञों की राय जानना भी महत्वपूर्ण है, लेकिन जो अंतिम निर्णय है वो निश्चित निश्चित तौर पर राजनीतिक निर्णय होना चाहिए। क्यों? क्योंकि जनप्रतिनिधि जनता की भावनाओं को समझते हैं और जनप्रतिनिधियों को ही ऐसे फैसले लेने चाहिए कि ऐसे में क्या किया जाए।
तो दोस्तों, आज़ादी के बाद हमारे देश में इस तरह के कई फैसले लिए गए और कोई भी जो फैसला था वो बाकी फैसलों से मुँह फेर कर नहीं लिया जा सकता था। सारे के सारे फैसले आपस में एक आर्थिक विकास के मॉडल या आर्थिक विजन से बंधे हुए थे। और ये तय था दोस्तों उस समय कि भारत का जो विकास है उसका अर्थ है आर्थिक समृद्धि और आर्थिक सामाजिक न्याय। ये दोनों ही भारत के विकास का एक लक्ष्य था। और इस बात पर सभी सहमत थे कि जो विकास है उसके मामले को व्यवसायी, उद्योगपति, किसानों के भरोसे नहीं छोड़ा जा सकता और सरकार को इस मसले पर महत्वपूर्ण भूमिका निभानी होगी। तो दोस्तों, उड़ीसा के जो उदाहरण से हमें पता चलता है कि केवल इतना इतना कहने से बात नहीं बनती कि हर कोई विकास चाहता है। सबके लिए विकास के जो मायने होते हैं वो अलग अलग होते हैं। अब यहाँ पे जो हमने उड़ीसा का एग्जाम्पल लिया था, उसमें इस्पात संयंत्र की योजना जो बना रहे थे उद्योगपति और इस्पात के किसी शहरी उपभोक्ता या इस्पात संयंत्र के लिए प्रस्तावित इलाके में रह रहे आदिवासी, इन सभी के लिए जो विकास था उसका अर्थ अलग अलग हो सकता है। उद्योगपति के लिए विकास के अर्थ अलग हो सकते हैं क्योंकि वो इस्पात का संयंत्र लगाना चाहेगा, इस्पात का कारखाना लगाना चाहेगा, जबकि जो वहाँ का आदिवासी इलाके का व्यक्ति है वो ये चाहेगा कि अगर यहाँ पे कारखाना लग गया तो उसे उस जगह से विस्थापित होना पड़ेगा और घर बार छोड़कर जाना पड़ेगा। दूसरी ओर पर्यावरणविद ये सोच सकते हैं कि अगर यहाँ पे कारखाना लग गया तो यहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा पल्यूटेड हो जाएगा। तो सभी जो हैं वो विकास के उनके मायने जो हैं वो अलग अलग होती है। तो ये जो विकास का मुद्दा है ये विवादों से भरा होता है। तो आज़ादी के बाद के दशक जो थे इस सवाल पर खूब बहस हुई और लोग ये सोच कहते थे कि विकास जो है वो पश्चिम का हवाला देते थे कि विकास का पैमाना क्या है, पश्चिमी मुल्क, यानी कि जिस तरह से पश्चिमी मुल्कों ने तरक्की की है इसी तरह से हम भी आधुनिक होकर, आधुनिक होने का मतलब है यानी कि पश्चिमी औद्योगिक देशों की तरह होना ही विकास का प्रतीक माना जाता था और हमें भी औद्योगिकरण की प्रक्रिया से गुजरना होगा। तो ये माना जाता था उस समय। तो उस समय दोस्तों ये माना जाता था कि अगर हमें विकसित होना है, आधुनिक होना है तो हमें पश्चिमी मुल्कों की तरह अपने देश में भी आधुनिकीकरण की प्रक्रिया लानी होगी और औद्योगिकरण की प्रक्रिया से गुजरना होगा। तो बहरहाल इसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे कि भारत ने किस तरह का मॉडल अपनाया, भारत ने किस तरह की सोच को अपनाया और विकास की कौन सी राह पकड़ी। तो सबसे पहले तो हम इस अध्याय में ये समझ लेते हैं। तो जैसा कि मैंने कहा कि इस अध्याय की जो शुरुआत हुई है वो उड़ीसा के एग्जाम्पल से शुरू हुई है। तो अब हम चलते हैं आगे। इसमें हम सबसे पहले पढ़ेंगे कि नियोजन का क्या मतलब होता है, क्योंकि इस अध्याय का नाम है नियोजित विकास की राजनीति। तो सबसे पहले नियोजन और नियोजित विकास को समझना जरूरी है। तो नियोजन का अर्थ होता है योजना अथवा प्लान बनाना।
यानी कि हम कभी भी कोई काम करते हैं तो पहले उसकी योजना बनाते हैं, प्लान करते हैं और प्लान के तहत ही उस काम को अमली जामा पहनाते हैं। तो नियोजन का अर्थ आपको समझ में आ गया होगा। अब नियोजित विकास का अर्थ हम समझ लेते हैं। नियोजित विकास का अर्थ होता है दोस्तों, अपनी विकास की प्राथमिकताओं का निर्धारण कर उपलब्ध संसाधनों का श्रेष्ठतम प्रयोग करना ताकि विकास की प्रक्रिया को व्यवस्थित ढंग से आगे बढ़ाया जा सके। अब मैं सरल शब्दों में आपको समझा देती हूँ कि हर व्यक्ति के लिए विकास की प्राथमिकताएँ अलग-अलग होती है। अगर हम अपना पर्सनल विकास देखें या किसी एक पर्टिकुलर घर का एग्जाम्पल ले लेते हैं तो हर व्यक्ति के लिए प्राथमिकताएँ अलग होगी। शायद कोई व्यक्ति अगर उसके लिए, उसके पास खाने के लिए पैसे नहीं है तो सबसे पहले उसका लक्ष्य क्या होगा कि कहीं से वो ऐसा काम करे कि उसके पास पैसे आएँ और जिससे कि वो अपनी भूख शांत कर सके। लेकिन दूसरी ओर अगर कहीं पर दूसरी जगह, अगर दूसरे परिवार में हम देखें, अगर उसके पास पर्याप्त पैसा है, यानी कि उसको भोजन का कोई अभाव नहीं है, तो वह यह सोच सकता है कि उसके बच्चों को एजुकेशन मिले और जिनके बच्चों को एजुकेशन मिल रही होगी वो ये सोचेंगे कि और बेहतर एजुकेशन इनको कैसे मिले। ठीक है, तो मतलब मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि जो विकास की प्राथमिकताएँ होती है या प्रायोरिटीज़ होती हैं, इसका जो निर्धारण होता है वो उपलब्ध संसाधनों पर होता है। यानी कि हमारे पास क्या है, हमारे पास क्या है उसी के हिसाब से हम योजना बनाएंगे। तो किसी देश में भी जो विकास की प्राथमिकताएं होती है वो ये होता है कि उसके पास क्या उपलब्ध संसाधन है और उन उपलब्ध संसाधनों का वो कैसे श्रेष्ठतम प्रयोग करें जिससे कि विकास की प्रक्रिया को व्यवस्थित ढंग से आगे बढ़ाया जा सके। नियोजन के माध्यम से उत्पादन में वृद्धि, रोजगार के अवसरों में वृद्धि और आर्थिक स्थिरता जैसे लक्ष्यों को प्राप्त किया जा सकता है। अब दोस्तों, आज़ादी के बाद सभी इस बात पर सहमत थे, ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि भारत के विकास का अर्थ जो है वो आर्थिक समृद्धि और आर्थिक सामाजिक न्याय है। अब यहाँ से एक नंबर का क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, मैं इस लाइन इसको इसको अंडरलाइन कर देती हूँ कि भारत के विकास का जो है वो लक्ष्य क्या था, तो क्या था? आर्थिक समृद्धि और आर्थिक सामाजिक न्याय। इस बात पर सबकी सहमति थी कि आर्थिक विकास और सामाजिक आर्थिक न्याय को केवल व्यवसायी, उद्योगपति व किसानों के भरोसे नहीं छोड़ा जा सकता और इसमें सरकार को प्रमुख भूमिका निभानी होगी। और आज़ादी के आंदोलन के दौरान नेताओं में सहमति बन गई थी कि गरीबी मिटाने और सामाजिक आर्थिक पुनर्वितरण के काम का मुख्य जिम्मा जो है वो भारत सरकार का होगा। तो इसीलिए हमने जो है वो अपने देश में नियोजित विकास की राजनीति को अपनाया, नियोजन किया, प्लान किया और हम जो ये नियोजन हमने किया था इसमें किस राह पर आगे बढ़े, भारत के सामने कौन-कौन से मॉडल थे विकास के। जैसे हम मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि एक था उदारवादी पूंजीवादी मॉडल और दूसरा था समाजवादी मॉडल। तो भारत ने इसमें से कौन सा मॉडल चुना और अगर इनमें से कोई भी मॉडल नहीं चुना तो जो भारत ने मॉडल चुना वो क्या था, उसकी क्या आलोचनाएँ थी, ठीक है, योजना आयोग और किस तरह से नियोजन को आगे बढ़ाया गया, इन सभी का जवाब जो है वो आपको मेरे आगे नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। तो दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो इन्हें लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अभी ये जो नियोजित विकास की राजनीति का पहला भाग है, मैं इसको यहीं समाप्त करती हूँ। आगे की चर्चा के लिए मेरा अगला वीडियो देखिए। धन्यवाद।